वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का R O R O by study for civil services पर। मैं alka Pandey. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जनवरी 2024 का यूपी स्पेशल करंट अफेयर्स। तो देखिए, यूपी स्पेशल करंट अफेयर्स ये आपके यूपी पीसीएस के एग्जाम में काम आएगा। आपका आर ओ आर ओ का री एग्जाम है, उसमें भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। फिर उसके बाद आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट है, आपका यूपी लोक सेवा आयोग, अधीनस्थ सेवा आयोग जो भी एग्ज़ाम कराता है उन सभी के लिए उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। और उससे पहले आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, जैसे आपका उत्तराखंड पीसीएस लगा हुआ है, आपका एमपी पीसीएस लगा हुआ है, उत्तर प्रदेश पीसीएस है, आप 2024 की तैयारी कर रहे हो उसके लिए भी, और साथ ही साथ 2025 के लिए भी हमारे study for civil services की तरफ से प्री और मेंस का पेड ग्रुप स्टार्ट है। तो अभी से प्रिपरेशन में लग जाइए। अगर आपको कोई भी पेड ग्रुप लेना हो तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने करंट अफेयर्स से। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे जनवरी 2024 में अवार्ड ऑनर्स, तो अर्जुन पुरस्कार। तो देखिए, यूपी स्पेशल देख रहे हैं तो इसमें हम ऑल इंडिया नहीं देखेंगे, सिर्फ यूपी का देख रहे हैं। तो इसमें है सबसे पहले अर्जुन पुरस्कार 2023 में क्रिकेटर मोहम्मद शमी हो गए और एथलीट पारुल चौधरी हो गई, जो कि मेरठ से बिलोंग करती हैं। ये अवार्ड दिया जाता है युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय के द्वारा और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ये अवार्ड प्रदान किया। तो इसके बारे में देख लेते हैं। जो मोहम्मद शमी हैं ये उत्तर प्रदेश के अमरोहा जिले के रहने वाले हैं, ठीक है। इनको राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 के अंतर्गत क्रिकेट विश्व कप 2023 में अद्वितीय प्रदर्शन के लिए, जिसमें इन्होंने 24 विकेट लिए थे, इसलिए इनको अर्जुन पुरस्कार दिया गया है। और वहीं एथलेटिक्स में अच्छा प्रदर्शन की थी पारुल चौधरी, जो कि उत्तर प्रदेश के मेरठ की रहने वाली हैं, ठीक है। और 19वें एशियन गेम्स में 5000 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी हैं पारुल चौधरी, ठीक है। और मेरठ की पारुल चौधरी को उत्तर प्रदेश सरकार ने यूपी पुलिस में डीएसपी पर नियुक्त किया है और उन्हें साढ़े चार करोड़ रुपए दिए हैं। और 19वें एशियन गेम्स में 3000 मीटर स्टीप स्टीपल चेंज में इन्होंने रजत भी जीता था, ठीक है। तो बेसिकली आप याद करिएगा, मोहम्मद शमी हैं, क्रिकेटर हैं, सबसे ज़्यादा ये विकेट लिए थे इन्होंने 24 विकेट, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये अमरोहा जिले से बिलोंग करते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर हैं पारुल, जो कि मेरठ ही हैं, ठीक है। और इन्होंने 5000 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला बनी है 19वें एशियन गेम्स में, ठीक है। तो ये अमरोहा जिला, मेरठ जिला याद करिएगा, उत्तर प्रदेश के मोहम्मद शमी और पारुल चौधरी हो गए। तो ये हो गया आपका एक टॉपिक। अब अगला देखते हैं, अगला अवार्ड क्या है, अगला पुरस्कार ये है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार। 60 पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश संस्थागत श्रेणी के लिए ये अवार्ड दिया गया। ये अवार्ड दिया जाता है केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा। तो बस यही याद कर लीजिएगा, हॉस्पिटल का नाम फिर आता है विंग्स इंडिया अवार्ड 2024, उत्तर प्रदेश सरकार के को दिया गया। नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने यह अवार्ड दिया। तो देखिए, सिविल एविएशन में बेहतर प्रदर्शन के लिए उत्तर प्रदेश सरकार को ये विंग्स इंडिया अवार्ड 2024 के तहत स्टेट चैंपियन चुना गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा, इसमें आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि विंग्स इंडिया अवार्ड्स 2024 किस स्टेट को दिया गया, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र। तो आपको याद रखना है कि ये दिया गया उत्तर प्रदेश को। इसके बारे में अगर देखें तो ये पुरस्कार दिया गया हैदराबाद के होटल ताज कृष्णा में और भारत में नागरिक क्षेत्र में विमानन से संबंधित कंपनियों, संस्थानों, संगठनों के उल्लेखनीय योगदान को मान्यता देने के उद्देश्य से ये अवार्ड दिए जाते हैं। ठीक, तो विंग्स इंडिया में उत्तर प्रदेश देख लिया। वीरता पुरस्कार की बात करें तो उत्तर प्रदेश के DG law and order Prashant Kumar और आईजी मंजिल सैनी को ये दिया गया। ये अवार्ड गृह मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है। प्रशांत कुमार का अगर जन्म देखें तो ये इनका जन्म बिहार के सीवान में हुआ, लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे में प्रशांत कुमार उत्तर प्रदेश के आईपीएस कैडर में आ गए और इनको सिंघम के नाम से भी जाना जाता है प्रशांत कुमार। मंजिल सैनी की बात करें तो इनका जन्म दिल्ली में हुआ था और इनको लेडी सिंघम के नाम से भी जाना जाता है। तो इन दोनों को, प्रशांत और मंजिल सैनी को दिया गया वीरता पुरस्कार। फिर आगे बढ़ें, गणतंत्र दिवस 2024 की अगर बात करें तो देखिए इसमें उत्तर प्रदेश की सर्व उत्तर प्रदेश सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दूसरा अवार्ड दिया गया। उत्तर प्रदेश विकसित भारत समृद्ध विरासत थीम थी और पहली बार माई गवर्नमेंट प्लेटफॉर्म पे लोगों द्वारा दिए गए वोटों से ये पुरस्कार विजेता चुने गए। जो उत्तर प्रदेश में सर्वश्रेष्ठ झांकी पुरस्कार था, ये क्या किया गया कि माई गवर्नमेंट प्लेटफॉर्म पे वोटों के द्वारा लोगों ने चुना कि कौन सी सर्वश्रेष्ठ झांकी है। तो इसके बारे में देखिए कि माई गवर्नमेंट के द्वारा नागरिकों के लिए राज्यों या फिर केंद्र शासित प्रदेशों, मंत्रालय और विभागों से अपनी पसंदीदा झांकियों के लिए वोट के लिए और साथ ही साथ मार्चिंग टुकड़ियों के बीच लोकप्रिय पसंद की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ चयन के लिए एक ऑनलाइन सर्वेक्षण आयोजित किया गया। ठीक है, इसमें देखिए इसके परिणाम क्या थे। तीन सेनाओं में सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग टुकड़ी ये थी राजपूताना राइफल रेजिमेंटल मार्चिंग टुकड़ी। ठीक है, राजपूताना राइफल हो गई सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग टुकड़ी और सीएपीएफ और, और अन्य सहायक बलों में सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दस्ता कौन सा था? ये था सीआरपीएफ महिला मार्चिंग दस्ता। ठीक, <clears throat> अब आगे देखते हैं प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार 2024। तो इस साल बहादुरी, विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार की श्रेणियों में एक एक, सामाजिक सेवा में चार, खेल में पाँच, कला और संस्कृति में सात बच्चे शामिल थे। ठीक है, और राष्ट्रीय स्तर के पुरस्कार में उत्कृष्ट प्रतिभागियों प्रतिभा प्रतिभाओं की खोज के लिए पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी प्रयोग किया गया। ये पुरस्कार प्रदाता मंत्रालय है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, और ये पुरस्कार प्रदाता कौन थी? ये हमारे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए कुल बच्चे हैं इसमें उन्नीस।
ठीक है, कुल बच्चे 19 हैं। उत्तर प्रदेश वालों का देख लेते हैं तो इसमें है अनुष्का पाठक उत्तर प्रदेश की कला एवं संस्कृति श्रेणी में और आदित्य यादव हैं उत्तर प्रदेश के खेल की श्रेणी में। तो अनुष्का और आदित्य याद रखिएगा, कला और खेल। फिर <clears throat> आगे है आपका राष्ट्रीय एक जिला एक उत्पाद पुरस्कार। तो जिला पुरस्कार देखते हैं गैर कृषि, तो इसमें दूसरे नंबर पर बांदा जिला, उत्पाद है इसका सजार स्टोन क्राफ्ट, उत्तर प्रदेश राज्य, इसको मिला है रजत पदक, ये याद रखिएगा। और राज्य में उत्तर प्रदेश को स्वर्ण पदक, ठीक है। राज्य राष्ट्रीय एक जिला एक एक उत्पाद पुरस्कार में राज्यवार उत्तर प्रदेश को स्वर्ण पदक और जिला पुरस्कार में बांदा का सजर स्टोन क्राफ्ट, इसको रजत पदक मिला हुआ है। बस इतना आपको याद रखना है यूपी स्पेशल के लिए। अब आते हैं स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार, ठीक है। स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार देखिए, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ये पुरस्कार दिया। सर्वश्रेष्ठ स्वच्छ गंगा शहर जो है वो है वाराणसी और प्रयागराज, ठीक है। इसके बारे में ये फैक्ट देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये वाला तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्वच्छ स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार। उत्तर प्रदेश को इस श्रेणी में मिला था नौवां स्थान, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य में एक लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी में फाइव स्टार स्वच्छ शहर है नोएडा। फिर गंगा के किनारे स्थित शहरों में किस शहर को सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है, तो उसमें देखिए ये है आपका लखनऊ है, गोरखपुर, वाराणसी, कानपुर, गाजियाबाद, अलीगढ़, झांसी, फिरोजाबाद सहित आठ शहरों ने थ्री स्टार रेटिंग अर्जित की है, ठीक है। ये वाली लाइन हटा दीजिए। थ्री स्टार वाले कौन कौन से हैं? ये है लखनऊ, गोरखपुर, वाराणसी, कानपुर, गाजियाबाद, अलीगढ़, झांसी और फिरोजाबाद। और फाइव स्टार में है नोएडा। ये याद रखना है आप लोगों को। अब आप लोगों के लिए एक सवाल है, जो ये स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2023 है, इसमें कौन सा राज्य, इसमें जो टॉप थ्री राज्य हैं, कौन पहले नंबर पे है, कौन दूसरे नंबर पे और कौन तीसरे नंबर पे। मैंने बहुत अच्छे से शॉर्ट्स में आप लोगों को बताया था। आप लोगों के लिए बताइए, इसको कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए कि स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार में कौन सा राज्यवार पहले, दूसरे और तीसरे नंबर पे है, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं। अगला आता है आपका वीरता सेवा पुरस्कार, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो गणतंत्र दिवस 2024 के अवसर पर पुलिस, अग्निशमन सेवा, होमगार्ड, नागरिक सुरक्षा, सुधार सेवा के कुल 1132 कर्मियों को वीरता सेवा पदक से सम्मानित किया गया। इसमें 2022 में कांगो में शहीद हुए सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के दो जवानों सांवला राम बिश्नोई और शिशुपाल सिंह को मरणोपरांत पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर वीरता के लिए राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया। ठीक है, तो राष्ट्रपति पदक एक सवाल तो यहाँ से बनेगा, राष्ट्रपति पदक किन दो लोगों को मिला, तो वो थे सांवला राम बिश्नोई और शिशुपाल सिंह। ठीक है, ये सीमा सुरक्षा बल से संबंधित थे, ये लोग कांगो में शहीद हुए थे, तो ये याद रखिएगा। आगे देखते हैं वीरता के लिए राष्ट्रपति पदक, ठीक है, पीएमजी दो जन को मिला, देख लिया था आपने, राम बिश्नोई, शिशुपाल सिंह, मरणोपरांत इन लोग को दिया गया। फिर वीरता पुरस्कार जीएम, वीरता पदक जीएम 275 लोगों को, ठीक है।
इस सूची में 275 में से दो लोग जो थे वो उत्तर प्रदेश के शामिल हैं इसमें, जिसमें हैं प्रशांत कुमार और मंजिल सैनी। ये आपने पढ़ा था, प्रशांत कुमार जिनको सिंघम के नाम से जाना जाता है और मंजिल सैनी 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 जो लेडी सिंघम के नाम से इनको जाना जाता है। ठीक, फिर विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पदक 102 लोगों के लिए, ठीक है, 102 लोगों को दिया गया, जिसमें से सात लोग जो थे वो उत्तर प्रदेश के शामिल हैं। इसके अलावा सराहनीय सेवा के लिए सात सौ तिरपन लोगों को, जिसमें से चौहत्तर लोग जो हैं वो उत्तर प्रदेश के शामिल हैं। अब हम उत्तर प्रदेश का current affairs पढ़ रहे हैं तो मैं उत्तर प्रदेश का बता रही हूँ आप लोगों को, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला देखिए पद्म पुरस्कार, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये current affairs, स्किप नहीं करना है, हंड्रेड परसेंट पद्म पुरस्कार से तो सवाल पूछना ही पूछना है एग्जाम में, एक सवाल आपका यहाँ से हो गया है। अब देखिए पद्म पुरस्कार देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से है, ठीक है। इन पुरस्कार को तीन श्रेणियों में, जिसमें पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री के रूप में प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो ये विभिन्न विषयों और गतिविधियों के क्षेत्रों में दिए जाते हैं, जैसे आपका कला है, सामाजिक कार्य है, सार्वजनिक कार्यक्रम, विज्ञान एवं अभियांत्रिकी, व्यापार, उद्योग जगत, चिकित्सा, साहित्य, शिक्षा, खेल, सिविल सेवा इत्यादि, इन क्षेत्रों में ये दिए जाते हैं। पद्म भूषण की अगर बात करें तो ये असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है और उच्च कोटि की विशिष्ट सेवा के लिए पद्म भूषण से अलंकृत किया जाता है और किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए पद्मश्री, ठीक है। ये जो है ये पुरस्कार हर साल गणतंत्र दिवस के दिन प्रदान किया जाता है। पुरस्कार देते हैं राष्ट्रपति और 2024 के लिए 132 पद्म पुरस्कार प्रदान किया गया है, ठीक है। टोटल है 132, जिसमें आपका पद्म विभूषण है 5, 17 है पद्म भूषण और 110 है पद्मश्री। इसको ऐसे ही याद कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है, या तो कुल पूछ देगा तो कुल 132 हो गया, 5 हो गए पद्म विभूषण, 17 हो गए भूषण और 110 हो गए श्री, ठीक है। तो पाँच धन सत्रह धन एक सौ दस बराबर एक सौ बत्तीस, ऐसे ही याद करिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए उत्तर प्रदेश के कुल 12 व्यक्तियों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। कुल 12 व्यक्ति हैं जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है, तो देख लेते हैं। इसमें है श्री खलील अहमद, जिनको कला के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया गया। सुश्री नसीम बानो कला के क्षेत्र में, श्री रामचेत चौधरी विज्ञान एवं इंजीनियरिंग में, श्री राधा धीमान, श्री राधा कृष्ण धीमान औषधि में, श्री राजा राम जैन साहित्य और शिक्षा में, श्री गौरव खन्ना खेल में, श्री सुरेंद्र मोहन मिश्र मरणोपरांत इनको दिया गया है कला के क्षेत्र में, श्री राधे श्याम पारीक औषधि में, श्री नवजीवन रस्तोगी साहित्य और शिक्षा में, श्री गोदावरी सिंह कला के क्षेत्र में, सुश्री उर्मिला श्रीवास्तव और श्री बाबूराम यादव, इन लोगों को कला के क्षेत्र में दिया गया है। तो इसमें ध्यान दीजिएगा, कुल में से 12 जो हैं उत्तर प्रदेश वाले हैं, ठीक है। उनमें से एक जो श्री सुरेंद्र मोहन मिश्र हैं, इनको मरणोपरांत दिया गया है कला के क्षेत्र में, ठीक। तो ये हो गया आपका पद्मश्री।
अब आगे देखते हैं डिफेंस से रिलेटेड न्यूज़ देखते हैं। तो इसमें देखिए अभ्यास अयुत, क्या लिखा है, अयुत्थाया, अभ्यास अयुत्थाया जो है इसके बारे में पढ़ लीजिए। तो ये 20 से लेकर के 23 दिसंबर 2023 तक भारतीय नौसेना और रॉयल थाई नौसेना के बीच में पहला द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास था। ठीक है, इसका शाब्दिक अर्थ होता है अजेय या फिर अपराजेय। तो यह अभ्यास दो प्राचीन नगर, एक तो हो गया भारत में अयोध्या और दूसरा थाईलैंड में हो गया अयुत्या। ठीक है, इनमें ऐतिहासिक विरासतों के संबंध, सांस्कृतिक संबंधों एवं कई सदियों तक साझा, साझा ऐतिहासिक कथाओं के महत्व का प्रतीक है। ठीक है, तो ये अभ्यास किया गया इसलिए इंपॉर्टेंट है, हम यूपी स्पेशल देख रहे हैं। तो भारत में अयोध्या जो कि उत्तर प्रदेश में है और थाईलैंड में अयुत्या। ठीक है, यहाँ पे ये अभ्यास जो है इसको प्रैक्टिस की गई। अब ऑबिचुरीज देख लेते हैं, <clears throat> निधन वगैरह। तो इसमें देखिए सबसे पहले हैं उस्ताद राशिद खान, ये संबंधित हैं हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक रहे हैं ये, उनसे, उससे इनका जन्म जो है वो उन्नीस सौ अड़सठ में उत्तर प्रदेश के बदायूं में हुआ था, इसलिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट उस्ताद राशिद खान। ठीक है, हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक रहे ये, इनका जन्म उत्तर प्रदेश के बदायूं में हुआ। ये हिंदुस्तानी संस्कृति परंपरा के एक प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय संगीतकार थे जो कि रामपुर सहसवास घराने से थे। ठीक है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। ठीक है, ये आपको डायरेक्ट पूछ सकता है या तो इनका जन्म कहाँ पे हुआ, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश के बदायूं में, और किससे संबंधित थे तो रामपुर सहसवास घराने से संबंधित थे। इनको 2006 में पद्मश्री भी दिया गया है और संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भी प्रदान किया गया है। तो इम्पॉर्टेंट यही है कि ये उस्ताद राशिद खान उत्तर प्रदेश बदायूं में पैदा और रामपुर सहसवास घराने से संबंधित। अब आगे है आपका डॉक्टर प्रभा अत्रे, जो कि उत्तर प्रदेश के किराना घराने की महत्वपूर्ण शास्त्रीय गायिका थी। ठीक है, इनको 1990 में पद्मश्री, इक्यानवे में संगीत नाटक अकादमी अवार्ड, 2002 में पद्म भूषण और 2022 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। मोस्ट इम्पॉर्टेंट। ठीक है, आगे देखते हैं, अगला है मुनव्वर राणा, जो कि मशहूर उर्दू शायर थे। इनका जन्म उन्नीस सौ बावन में उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिले में हुआ था। ठीक है, इन्होंने 2012 में शहीद शोध संस्थान के द्वारा माटी रत्न सम्मान और 2014 में उनकी कविता शाहदाबा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया। ठीक, और आखिरी हैं पंडित हरिराम द्विवेदी, जो कि हिंदी और भोजपुरी के प्रख्यात कवि, गीतकार और साहित्यकार रहे हैं। इनका जन्म उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में हुआ है। उन्हें साहित्य अकादमी भाषा सम्मान, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के द्वारा राहुल संस्कृतायन पुरस्कार, साहित्य भूषण, साहित्य सारस्वत सम्मान सम्मान समेत कई पुरस्कार मिल चुके हैं। तो इसमें आपको इम्पोर्टेंट क्या क्या मिला? दो तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, एक तो राशिद खान जो कि रामपुर सहसवास घराने वाले और प्रभा अत्रे किराना घराना वाली। ठीक है, मिलान करने को दे सकता है कि दो करंट के दे दिए, दो पुराने दे दिए, आप मिलान कीजिए कौन किस घराने से संबंधित है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, आगे सबमिट्स देख लेते हैं।
सबसे पहले है नवा इंडिया फूड एक्सपो 2023, ये हुआ आपका लखनऊ उत्तर प्रदेश में। इसके बारे में सुनिए कि बागवानी और खाद्य प्रसंस्करण विभाग उत्तर प्रदेश और इंडियन इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के द्वारा सह आयोजित नौवें इंडिया फूड एक्सपो का आयोजन 1 से लेकर के 3 दिसंबर 2023 तक किया गया और इसका भागीदार देश मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये है वियतनाम। ठीक, फिर इंडस फूड 2024 ये ग्रेटर नोएडा में हुआ। फिर इसका वाणिज्य विभाग के सहयोग से trade promotion council of India के द्वारा आयोजित मेगा फूड शो यानी इंडस फूड 2024 का उद्घाटन वाणिज्य मंत्री श्री पीयूष, पीयूष गोयल ने 8 जनवरी 2024 को किया। अगला है 27वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो कि नासिक महाराष्ट्र में हुआ और नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र के नासिक में इसका उद्घाटन किया। इसका शुभा-, शुभंकर था शेखरू। शेखरू क्या है? ये भारतीय विशाल गिलहरी है, महाराष्ट्र का राज्य पशु है और शुभंकर को महाराष्ट्र सरकार के द्वारा डिज़ाइन किया गया। ठीक है, तो इसमें मैं आपको विवरण तो दे रही हूँ, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट ये है कि आप याद रखिएगा। जैसे इंडिया फूड एक्सपो कहाँ हुआ? लखनऊ में। इंडस फूड कहाँ? ग्रेटर नोएडा में। राष्ट्रीय युवा महोत्सव कहाँ पे? नासिक महाराष्ट्र में। ठीक है, प्लेस आपको याद रखना है। फिर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रीय युवा उत्सव में उत्तर प्रदेश का प्रतिनिधित्व करते हुए सृष्टि दीक्षित ने कहानी लेखन प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया और इसका विषय क्या था इस बार? वो था विकसित भारत एट 2047 युवा के लिए युवा के द्वारा। ठीक, अब अगला इंपॉर्टेंट आता है रैंक्स एंड रिपोर्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट। सबसे पहले है राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग 2022 की अगर बात करें, ये प्रकाशित किया जाता है उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के द्वारा। जारी करता है इसके वाणिज्य उद्योग मंत्री श्री पीयूष गोयल। इसका परिणाम अगर देखें तो स्टेट्स स्टार्टअप रैंकिंग फ्रेमवर्क 2022, जिसमें जनसंख्या 1 करोड़ से अधिक में उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, असम, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड के साथ लीडर स्टेट श्रेणी में शामिल किया गया। तो इसमें आपको क्या याद करना है मेन कि राज्यों के स्टार्टअप रैंकिंग में उत्तर प्रदेश जो है वो लीडर श्रेणी में शामिल है, बस। फिर आगे आता है आपका realty consulting firm C B R E South Asia और रियल एस्टेट डेवलपर्स एसोसिएशन, यानी ये क्या बोलते हैं इसको, C R E D A I की रिपोर्ट। तो इसमें देखिए, इस रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे घन, सबसे अधिक आबादी वाला राज्य जो है उत्तर प्रदेश है। ठीक है, इसको राष्ट्रीय एमएसएमई परिदृश्य में 9% की हिस्सेदारी रखते हुए शीर्ष 3 राज्यों में उल्लेखनीय स्थान इसने हासिल किया है। ठीक है, तो शीर्ष 3 राज्यों की अगर बात करें तो देखिए इसमें महाराष्ट्र है, तमिलनाडु है और उत्तर प्रदेश है। ये तीनों राज्य सामूहिक रूप से भारत के 3 करोड़ पंजीकृत एमएसएमई में 40% का संचालन करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, फिर इसके अलावा उत्तर प्रदेश के कई शहर जो हैं जो एमएसएमई क्लस्टर के रूप में उभरे हैं, जिसमें आपका आगरा है, कानपुर है, वाराणसी, लखनऊ, मेरठ, गाजियाबाद, जो कि उद्यम योजना के लिए नामांकन में अग्रणी है। ठीक, तो इसमें क्या था इम्पोर्टेंट इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हम सभी को पता है उत्तर प्रदेश में आबादी सबसे ज़्यादा। देखना है आपको कि एमएसएमई परिदृश्य में उत्तर प्रदेश की भागीदारी नौ प्रतिशत है। और इसमें शीर्ष तीन राज्यों की अगर बात करें तो महाराष्ट्र, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश, ये सामूहिक रूप से जो जितने भी तीन करोड़ पंजीकृत एमएसएमई में से चालीस प्रतिशत का संचालन करते हैं। बाकी आपने एमएसएमई क्लस्टर के बारे में, उत्तर प्रदेश के एमएसएमई क्लस्टर के बारे में नाम देख ही लिए। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका क्लाइमेट ट्रेंड्स और रेस्पिर क्या लिखा है, रेस्पिरेटर लिविंग साइंस की रिपोर्ट। तो इसमें बताया गया कि राष्ट्रीय स्वच्छ कार्रवाई कार्यक्रम को 2019 से लेकर के 2024 तक 20 से 30 प्रतिशत कण प्रदूषण को कम करने के लक्ष्य के साथ शुरू किया गया। बाद में इसकी टाइम लिमिट बढ़ा के 2026 तक कर दी गई और जो प्रतिशतता थी कम करने की उसको 40 प्रतिशत कर दिया गया। पिछले पाँच वर्षों में बहत्तर प्रतिशत की कमी के साथ वाराणसी ने 2.5 पीएम 2.5 के मामले में फिर से सबसे बेहतर शहर का दर्जा हासिल किया है। उसके बाद वाराणसी के साथ बाद है आगरा का नंबर, ठीक है, ये आगरा दूसरे नंबर पे है। तो इसमें बस यही याद करिएगा कि क्लाइमेट ट्रेंड्स वाले में क्या है कि उत्तर प्रदेश के वाराणसी और आगरा ने पीएम 2.5 करोड़ के की कमी में सबसे ज़्यादा बेहतरीन प्रदर्शन किया है, सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है, ठीक है। वाराणसी और आगरा दो नाम याद रखिएगा। आगे देखिए, Uttar Pradesh focus paper, Uttar Pradesh focus paper 2024-25 ये जारी किया जाता है नाबार्ड के द्वारा, यानी राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, ठीक है। तो इसमें है सबसे पहले कि सबसे पहले तो दिया गया कि नाबार्ड ने उत्तर प्रदेश के लिए ये पेपर जारी किया है। इसके अनुसार क्या है, इसके अनुसार उत्तर प्रदेश के प्राथमिकता क्षेत्रों में ऋण प्रवाह 2024-25 में पाँच दशमलव सात तीन ट्रिलियन रुपए तक पहुंचने का अनुमान है, ठीक। कृषि सूक्ष्म और मध्यम उद्यम एमएसएमई और सेवा क्षेत्र को सरकार के द्वारा प्राथमिकता वाले क्षेत्रों के रूप में जाना जाता है। फिर इस पेपर के अनुसार कृषि और एमएसएमई क्षेत्रों में दो दशमलव चार छः ट्रिलियन रुपए और दो दशमलव नौ दो ट्रिलियन रुपए के ऋण होंगे। एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को हासिल करने के लिए राज्य को कृषि में 250 प्रतिशत, एमएसएमई में 300 प्रतिशत, सेवा क्षेत्रों में साढ़े चार सौ प्रतिशत की वृद्धि आवश्यक होगी, ठीक है। और आगे है उत्तर प्रदेश को एक अग्रणी निवेश गंतव्य के रूप में प्रदर्शित करने के लिए राज्य का एक प्रतिनिधिमंडल स्विट्जरलैंड के दावोस में विश्व आर्थिक मंच में भाग ले रहा है। तो ये सारी चीज़ें नाबार्ड जो पेपर उत्तर प्रदेश के बारे में जारी किया है उसमें है, ठीक है। आगे देखिए, भारत में बहुआयामी गरीबी 2005 है, सबको पता है, नीति आयोग उसको भारत में नोडल एजेंसी है इसकी, वही जारी करता है।
फिर नीति आयोग ने क्या बोला कि उत्तर प्रदेश ने पिछले नौ वर्षों में सबसे अधिक लोगों को बहुआयामी गरीबी से बाहर निकालने में राज्यों में अपनी बढ़त बनाए रखी है। ठीक है, जब हम लोगों ने रिपोर्ट पढ़ी थी उसमें हमने पढ़ा था कि सबसे ज़्यादा गरीबों की संख्या में कमी किस राज्य में आई है, तो वो है उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश में नौ दशमलव पाँच दशमलव नौ चार करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से निकले हुए हैं। इनमें से तीन दशमलव चार तीन करोड़ पिछले पाँच वर्षों में ही गरीबी से बाहर निकल आए हैं। फिर बहुआयामी गरीबों की संख्या 2019 से लेकर के 21 में बाईस दशमलव नौ पाँच से घट करके दो हज़ार बाईस तेईस में सत्रह दशमलव चार शून्य प्रतिशत रह गई है। ठीक है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका बहुआयामी गरीबी। अब अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक हम देख लेते हैं राम मंदिर अयोध्या के बारे में। तो देखिए, इसके बारे में है कि 22 जनवरी 2024 को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अयोध्या में नवनिर्मित राम मंदिर का उद्घाटन और रामलला की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा की गई। तो डेट इंपॉर्टेंट है 22 जनवरी 2024, याद रखिएगा। मोदी जी ने ही 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में राम मंदिर का शिलान्यास किया था, इतना ज़रूरी नहीं। फिर राम मंदिर बनाने के संबंध में सुप्रीम कोर्ट का अंतिम निर्णय 9 नवंबर 2019 को आया और सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों की बेंच ने अयोध्या मंदिर विवाद पर फैसला सुनाया था। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है कि केस के दौरान रामलला के प्रथम नेक्स्ट फ्रेंड देवकी नंदन अग्रवाल बने थे और इसकी अनुमानित जो लागत है वो है 1800 करोड़ रुपए। मंदिर का निर्माण राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के द्वारा किया गया है, जिसके अध्यक्ष हैं नृत्य गोपाल दास। मोस्ट इंपॉर्टेंट, किस ट्रस्ट ने निर्माण कराया? ये है राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट, जिसके अध्यक्ष नृत्य गोपाल दास जी हैं। इसका निर्माण engineering and construction company Larsen and Toubro Toubro, ठीक है, एल एन टी याद रखिएगा, और टाटा समूह ने मिलकर किया, एल एन टी एंड टाटा, इन दोनों ने मिलकर किया है। आगे, इस मंदिर के निर्माण के लिए राजस्थान के बंसी पहाड़पुर के पत्थरों का उपयोग किया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आगे देखिए, आगे इस मंदिर इस मंदिर के आंतरिक भाग को मुख्य वास्तुकार चंद्रकांत भाई सोमपुरा ने नागर शैली नागर शैली के बारे में जरूर पढ़ लीजिएगा। नागर शैली के बारे में आपको जो कुछ भी पता हो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। और नागर शैली की वास्तुकला की गुर्जर चालुक्य शैली में डिज़ाइन किया। तो बेसिकली अब मेन ये जानिए नागर शैली, आपको नागर शैली के बारे में जो भी जानकारी हो, आप जितना भी जानते हैं उसको कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, ठीक है। और जो सबसे अच्छा कमेंट होगा मैं उसको पिन कर दूंगी ताकि सबकी हेल्प हो जाए। फिर आगे देखिए, अयोध्या में राम मंदिर को आवंटित भूमि जो है वो दो दशमलव सात एकड़ है, जिससे राम मंदिर निर्मित क्षेत्रफल सत्तावन हजार चार सौ वर्ग फुट है। मंदिर में मंजिलों की कुल संख्या तीन है और प्रत्येक मंजिल की ऊंचाई जो है वो बीस फीट है।
मंदिर में पांच चबूतरे और मंडप हैं, जिसमें मंडपों का नाम क्या है? नृत्य मंडप, रंग मंडप, सभा मंडप, प्रार्थना मंडप और कीर्तन मंडप। प्रयाग कुंभ मेले में राम मंदिर के डिजाइन की भव्यता को एक मॉडल में प्रदर्शित किया गया था और साल उन्नीस सौ बानवे में विवादित विवादित बाबरी मस्जिद के विध्वंस के समय भारत के प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव, राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे कल्याण सिंह। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये याद रख लीजिएगा आप कि जब ये केस विवादित बाबरी मस्जिद विध्वंस हुआ था उस समय प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और उत्तर प्रदेश के सीएम कौन थे। ठीक, अब चलिए रामलला की मूर्ति के बारे में पढ़ लेते हैं। तो काले पत्थर की दिव्य मूर्ति को मैसूर कर्नाटक के प्रसिद्ध मूर्तिकार अरुण अरुण योगी राज ने तैयार किया। ये इक्यावन इंच की मूर्ति है, इसमें भगवान राम को पाँच साल के बच्चे के रूप में दिखाया गया है। रामलला की प्रतिमा को खड़ी मुद्रा में दर्शाया गया है और नेपाल से भारत के अयोध्या में दो शालिग्राम शिलाएं भेजने का उद्देश्य भगवान राम और जानकी की मूर्तियों का निर्माण करना था। रामलला की मूर्ति में भगवान विष्णु के दस अवतार, जिसमें मत्स्य, कूर्म, वाराह, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध, कल्कि अवतार का वर्णन किया गया है। मूर्ति के दाहिने पैर के पास भगवान हनुमान को उकेरा गया है और बाएं पैर के पास भगवान गरुड़, जो कि भगवान विष्णु की सवारी है, उनको दर्शाया गया। यह मूर्ति कमल के फूल के ऊपर खड़ी मुद्रा में है और रामलला के हाथों में धनुष बाण को दिखाया गया है। कुल ऊंचाई इसकी इक्यावन इंच है, चौड़ाई तीन फीट है, इसका वजन 200 किलोग्राम है और रामलला की मूर्ति को कृष्णशिला नामक पत्थर से तैयार किया गया है और इसके गुंबद की कुल ऊंचाई जो है वो 141 फीट है। तो ये हो गया आपका रामलला की मूर्ति के बारे में। ठीक है, तो देखिए ये आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है यूपी का आपका जनवरी 2024 का current affairs. ठीक है, जनवरी 2024 का मैंने current affairs करवा दिया। नेक्स्ट वीडियो में हम जनवरी 2024 का एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसका एमसीक्यू हम कराएंगे। बाकी मैं आप लोगों से बार-बार कह रही हूँ कि आपका देखिए लगातार कौन सा एग्ज़ाम लगा हुआ है, यूपीएससी का है, उसके बाद एमपीपीसीएस है, फिर आपका uppcs का एग्ज़ाम होगा, फिर ro aro होगा, फिर उसके बाद उत्तराखंड पीसीएस होगा, फिर इसी में आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट की वैकेंसी आ चुकी है, बीईओ का एग्ज़ाम जो है उसकी भी वैकेंसी आ रही है, और भी आपके एग्ज़ाम जैसे एपीएस में एपीएस की फिर से अस्सी सीट के लिए आ रही है। ठीक है, तो ये सब एग्ज़ाम जो हैं आपके कुछ लगे हुए हैं, कुछ की वैकेंसी आ रही है। तो देखिए 2024 में बिल्कुल भर भर के सीट्स जो हैं वो आ रही हैं। तो ये देखिए गोल्डन ईयर है, इस साल आप लोग एग्ज़ाम वगैरह क्लियर कर लेंगे तो मतलब बहुत अच्छा रहेगा। जैसे यूपी पीसीएस में आपकी लगभग दो सौ बयासी, दो सौ चौरा, आठ, सॉरी, आठ सौ चौरासी, आठ सौ बयासी पोस्ट हो चुकी है। तो अगले दो तीन साल तो इतनी सीट नहीं आने वाली है कि आठ सौ नौ सौ सीट आए आपकी पीसीएस में, यूपी पीसीएस में। ठीक है, तो बस एकदम प्रिपरेशन में लग जाइए। आपको किसी भी एग्ज़ाम का पेड ग्रुप अगर लेना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, वहाँ पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा जो देखिए जितना भी जो पेड ग्रुप है, ठीक है, किसी भी एग्ज़ाम का अगर paid group study for civil services आपको दे रहा है तो उसमें आपको कंप्लीट आपका सिलेक्शन मटेरियल रहता है ए टू जेड। उसके बाद आपको पेड क्विज दिए जाते हैं, टेस्ट सीरीज़ दी जाती है, मेंस वाला आप करते हैं, आंसर राइटिंग है, डिस्कशन है, कोई भी डाउट क्लियर करने के लिए आप मैसेज कर सकते हैं, आपका तुरंत डाउट क्लियर किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको दी जाती हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और कोशिश कीजिए कि जल्दी से जल्दी आपका सिलेक्शन हो, ठीक है। तो बस पढ़ते रहिए। Thank you so much.